हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का नेचरल लाइट में दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूं कि कैसे आप एक नॉर्मल गाउन को मैटनीटी गाउन में यानि कि फिडिंग गाउन में कनवर्ट कर सकते हैं कोई भी गाउन हो आपके पास तो यह देखें यह मेरे प पाड़ वो चुका है और मेरे एक्सपिरियंस से ज्यादा दिन हमें इस खाउन की ज़रूरत नहीं पड़ती है तो मैं इसी को कनवर्ट कर रही हूं हम कुछ दिन के लिए इसका यूज कर सकते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना है छुलिए मैं आपको दीखाती हूं अब सबसे पहले मेरा यह जो गाउन है उसे मैं दोनों साइट से इस तरीके से पकड़ कर इसे फोल्ड कर लूँगे जो आगे का फ्रंट हिस्सा है उसे हम बाहर की तरफ रखेंगे और इस तरीके से हमें इसे सैट कर लेना है और हम इसका सेंटर निकालेंगे तो उसके उपन करूंगे और मार्क किया था उसे में थोड़ा सा डाक कर लूँगी तो यह देखिए मैं ने इसे डाक कर लिया है और यहां से अब हमें इसे cut कर देना है something 7.5 इंच जीटना हम यहां पर cut करेंगे और उसके बाद half इंच जीटना इस तरीके से cross में cut करना है तो अब मैंने लिए एक zip और zip को देखिए आपको इस तरीके से रखना है पहले मैं गाउन का उपर का हिस्सा उल्टा कर लूँगी और उसके बाद देखिए हम zip को लेंगे और zip के जो right side है उसे और गाउन के जो right side है उसे हमें अंदर की तरफ रखना है यानि के सामने सामने रखना है और यह wrong side दोनों बहार की तरफ रहेंगी और इस तरीके से देखिए हम यहाँ से सीधी सिलाई करेंगे जो हमने cut लगाया था वहाँ तक हमें सिलाई करनी है तो देखिए इस तरीके से आपको zip को पकड़ना है मैंने यहाँ पर easy रहे इसलिए zip को open कर लिया है और जो cut था वहां तक मैंने सिलाई करके lock कर दिया है अब इसमें हम second side पर zip को attach करेंगे तो देखिए zip को इस तरीके से पकड़ना है फिर से हमें दोनो right side को अंदर की तरफ रखनी है gown की और zip की और इस तरीके से हम यहाँ पर देख लेंगे के दोनों side से same आ रहा है यह उपर नीचे नहीं होना चाहिए तो इस तरीके से मैं set कर लूँगे और यहाँ पर अब मैं सिलाई कर लूँगी अब यहाँ पर zip हमारी उपर रहेगी और कपड़ा नीचे इसी तरीके से आपको comfortable रहेगा तो इस तरीके से पकड़ती हुए आपको यहाँ सिलाई करनी है तो यह देखिए मैंने सिलाई कर ली है और लास्ट में जो cut लगाया था गाउन में वहाँ तक सिलाई करके मैंने lock कर दिया है अब देखिए हमारी जो zip है वो कुछ इस तरीके से दिखेगी हम इसे थोड़ा बंद करके देख लेंगे अब हम यहाँ पर इस तरीके से इसे दबा कर side में जो उठा हुआ कपड़ा है उसे भी stitch कर लेंगे पर यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है zip को इस तरीके से बाहर देखे उस तरीके से कपड़ा खीच के सिलाई नहीं करनी है आपको इस तरीके से जो gown का कपड़ा है उसे थोड़ा zip की तरफ आगे की तरफ रखना है और देखिए यह zip बिल्कुल भी बाहर नहीं दिख रही है उस तरीके से कपड़े को set करते हुए यहां सिलाई करनी है बहुत ही आसान तरीके से हो जाएगा इस तरीके से देखिए हम last तक सिलाई करेंगे नीचे तक और यहां पर जो हमने cut लगाया था corner है वहां पर हमें इसे अंदर की तरफ पुस करना है fold कर लेंगे और यहां पर भी हम double सिलाई करके lock कर देंगे उसके बाद हमें second side पर भी इसी तरीके से पकड़ना है कपड़े को कि हमारे zip बहार न दिखे और यहां से भी हम उपर तक सीधी सिलाई कर लेंगे तो यह हमने पूरे में सिलाई कर ली है अब यहां पर उपर जो भी zip का open हिसा दिख रहा है बाहर की तरफ उसे हम cut करके निकाल देंगे जिप हमने जो lock किये हुए है जिप के वहीं से attach करना start की थी तो बाहर की तरफ पिल्कुल नहीं दिखेगी यह cut कर देंगे तो यह देखिए यह हमारा zip यहां पर बहुत ही अच्छे से lock हो चुका है और आप चाहें तो यहां पर एक और सिलाई भी कर सकते हैं अब जो extra zip है अंदर की तरफ उसे हम cut करके निकाल देंगे तो यह देखिए यह हमारा maternity gown ready हो चुका है आप सेम तरीके से किसी भी कूर्ती में भी कर सकते हैं और कोई भी घाउन में भी कर सकते हैं आपको जो भी comfortable लगता है उसमें आप कर सकते हैं यह देखिए बिल्कुल भी हमारे zip पहार की तरफ नहीं दिख रही है और एकदम मस्त comfortable यह हमारा maternity gown या फिर आप बिडिंग गाउन भी बोल सकते हैं वो बनकर रेडी है आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और आपके लिए यूसफुल होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है और यूसफुल लगा है तो प्लीज इसे जदा से जदा शेयर करना और वीडियो को लाइक करना चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए हम मिलते हैं ऐसे ही और इंड्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए जय भारत